कोवा कैसे देता है सुब तथा ऐसुब संकेत नमशकार प्रियजनू स्वागत थे आप सब का हमारे यूटुब चैनल धार्मिक डेश्टिनी में आज हम सब जानेंगे कि कोवा सुब तथा ऐसुब होने का संकेत कैसे देता है तो चलिए सुरू करते हैं आज की प्रस्ति केई सब देशी संसकर्तियों के लिए ये पक्षी परिवर्तन पुनर जनम और नवनी करण का परतीक है जब कुछ मैत्पन घटिक होने वाला आता है तो उन्हें एक शगुन के रूप में देखा जा सकता है इसके अलवा कुछ मूल अमेरिक की चंजातियों का मानना है कि सफेद गुए अंधेरे बलू या एलो की घटनों में तक्षब कोते हैं और एक अच्छे संकेत का परते जित्वफ करता है कोवा कैसे देता है सुब असुब होने का संकेत सुब संकेत भी देता है कोवा यह घर में महमान की आगमन का संकेत देता है अगर कोई कोई मुगा में रोटी का टुकडा दबा कर उठते हुए दिखे तो यह आपकी किसी बड़ी इच्छा के पूरे होने का सुबसंगेत है सकुन सास्त्र में दोपैर के समय उत्तर दिशा में कोई का बोलना भी अच्छा माना जाता है कोई काम काम करता है तो क्या होता है कोई अगर यात्रा करने वाले दिखती है सामने आकर सामनी स्वर में काम काम करे तो और चला जाए इसका मतलब होता है कि रुके हुए काम पूरे होने वाले है वहीं अगर को आप पानी से भरे घडे में पर बेठा दिखाई दे तो ये परिवार में धन की ब्रदी का संकेत है यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट शिक्षन में रादे रादे जरूर लिखें धन्यवाद